टो ट्रक टॉम हाई सैम क्या कर रहे हो आज तुम सडक की सफाई कर रहे हो ताकि मैट पहाड़ पर चड़ सके काफी मुश्किल काम लगता है क्या हुआ लगता है तुम्हें बरफ अटाने में परिशानी हो रही है ये तो ठीक नहीं मैट को फिर जाना भी है क्या तुम्हें एक और बार कोशिश करके देखोगे मुझे लगता है हमें टो ट्रक टॉम की जरूरत है टॉम, सुनो टॉम सैम दसनोपलो को तुम्हारी मदद की जरूरत है जल्दी चलो टॉम पुलिस कार मैट को फिर पहाड़ पर भी जाना है अब जादा दूर नहीं वो रहे दोनों देखो, मदद के लिए टॉम आ गया सैम को सड़क साफ करनी है ताकि मैट पहाड़ पर जा सके पर उसकी सनोपलो काम नहीं कर रही इसके लिए हम क्या करें? अच्छा इडिया है टॉम चलो उसे आमको गराज ले जाकर ठीक करते है ज्यादा तेज मत चलो नहीं तो बर्फ पर फिसल जाओगे समलके, समलके बढ़िया काम करा चिंता मत करो मैट हम जल्दी वापस आ जाएंगे लो हम पहुँच गए तुम्हें क्या लगता है? क्या खराब है टॉम? अरे देखो सेम के वैक्यू में एक पत्थर अटक गया है इसी वज़े से वो बर्फ साफ नहीं कर पा रहा चिंता मत करो टॉम को पता होगा की क्या करना है अच्छा एडिया है चलो इसे ट्राइ करके देखते हैं अब दबाओ टॉम बहुत बढ़िया इससे तुकाम बन गया अब आगे क्या टॉम? लगता है सेम को एक नई हेडलाइट की जरूरत है क्या तुमारे पास है जो फिट हो? कौन सी लगा कर देखें? अच्छी चोईस टॉम क्या कुछ और भी चाहिए? सही का एक पाने की भी जरूरत पड़ेगी वो वाला ठीक लगता है अब देखते हैं क्या ये फिट होगा? पहले क्या करें टॉम? अच्छा एडिया है चलो पेचों को धीला करते हैं ताकि टूटी हैडलाइट को बाहर निकाल सकें बहुत खूब अब नयवाला लगाए? अब नयवाला लगाए? ये तो बिल्कुल ठीक है अच्छा काम किया टॉम? क्या कुछ और भी करना है तुम्हें सैम के लिए? लगता है उस पर थोड़ा जंग लगा है इसके लिए क्या करें? सही कहा चलो जंग को घिस देते हैं ताकि सैम बिल्कुल नहीं जैसा हो जाए कस कर घिसो टॉम? ओ गुदगुदी हो रही है कैसा लग रहा है सैम? अच्छा होगा कि तुम वापस जाओ और पार पर चड़ने में मैट की मदद करो बाई टॉम बाई मैट फिर मिलेंगे बाई सैम टॉम दा टो ट्रक हाई स्टीव आज क्या करने वाले हो? क्या तुम रास्ते को फ्लैट कर रहे हो ताकि तुमारे दोस्ट इस पर असानी से ड्राइव कर सके? ग्रेट बहुत खूब स्टीव वो कैसी आवाज है? क्या वो एमबर दा एम्बूलेंस है? चलो देखते हैं क्या हो रहा है? ये रही एमबर लगता है उसे जल्दी हॉस्पिटल पहुँचना है स्टीव तो हॉस्पिटल के पास ही काम कर रहा था बस वो एम्बर के रास्ते में ना हो सुनो स्टीव एम्बर हॉस्पिटल की तरफ जा रही है तुमारा रास्ते से हट जाना ठीक रहेगा क्या हुआ स्टीव क्या तुमारा रोलर अटक गया है फिर कोशिश करके देखो पूरा जोर लगा दो स्टीव अरे नहीं क्या एक आखरी बार कोशिश करके देखें ठीक है स्टीव अच्छा रहेगा कि टॉम दा टो ट्रक को अभी बुला ले टॉम स्टीव दा स्टीम रोलर को तुमारी मदद की जरूरत है वो हॉस्पिटल के बाहर ही है जल्दी अरे नहीं एमबर तो आ गई सॉरी एमबर स्टीव हिल नहीं सकता उसके रोलर में कुछ खराबी है ओहो उमीद है टॉम यहां जल्दी आ जाएगा कमाउन टॉम गबराओं मत स्टीव टॉम बस आता ही होगा लो आ गया हे स्टीव टॉम आ गया मदद के लिए चिंता मत करो एमबर टॉम स्टीव को जल्दी रास्ते से हटा लेगा भाग खूब टॉम चलो अब स्टीव को हटाते हैं ताकि एमबर हॉस्पिटल जा सके अच्छा काम किया टॉम अब एमबर सीधा हॉस्पिटल जा सकती है भाई एमबर चलो अब घराज वापस चलके रोलर को ठीक करते हैं लो हम पहुँच गए स्टीव क्या खराबी है टॉम लगता है स्टीव का रोलर पूरा घिस गया है क्या तुम्हारे पास एक्स्ट्रा रोलर है टॉम ध्यान से चूज करना तुम सही हो टॉम ये वाला स्टीव के लिए बहुत छोटा है उस वाले का साइज ठीक लग रहा है कैसे लगा कर देखें? अच्छा एडिया है टॉम हमें स्टीव को पहले जमीन से उपर उठाना होगा क्या तुम्हें लगता है नया रोलर फिट होगा? बहुत खूब टॉम इसका साइज बिलकुल ठीक है क्या स्टीव को कुछ और भी ठीक कराने की जरूरत है टॉम्हें सही कहा टॉम्हें चलो थोड़ी सफाई करते हैं क्या स्टीव करते हैं बहुत बड़ी है टॉम्हें स्टीव तो बिलकुल नए जैसा हो गया क्या हुआ टॉम्हें? बड़ी हुआ ओ, स्टीव की कार सीट तो बहुत पुरानी है क्या तुम्हारे पास एक्स्ट्रा सीट है? वो वाले अच्छे दिख रहे हैं, उन्हें लगा कर देखते हैं तुम्हें पहले दर्वाजा खोलना होगा टॉम्हें ये फिट हो गया, अच्छा काम किया टॉम्हें क्या स्टीव वापस काम पे जाने को तयार है? नहीं, क्यूं नहीं? घबराओ मत स्टीव, ऐसी भी कोई बात नहीं है क्या हम स्टीव के मेरर पॉलिश करने वाले हैं? अच्छा आइडिया है टॉम्हें स्टीव तो बिल्कुल नहीं जैसा दिखेगा देखो तो कितना खुश है बड़िया काम किया टॉम्हें बाई स्टीव, बाई टॉम्हें, टैंक यू हाई बेबी फ्रैंक, कैसे हो तुम? ओ, ऐसा है, तुम्हें फीवर है और इस मौसम के फूल से तुम्हें छीके आ रही है अरे वा, देखो कितना सुन्दा डेजी है लेकिन मैं तुम्हारी जगा होता तो इतना पास नहीं जाता बेबी फ्रैंक ओ, समलके ओ, हेलो केटी बेबी फ्रैंक मस इस बड़े इसे देजी की खुश्बू लेने गया और वो गिर गया सही कहा बेबी केटी मुझे लगता है बेबी फ्रैंक का विंग मिरर तूट गया है बिल्कुल ठीक लिली टो ट्रक टॉम बेबी फ्रैंक को ठीक करने का कोई तरीका जरूर दूल लेगा हेई टॉम सुनो बेबी टॉम बेबी फ्रैंक को तुम्हारी मदद की जरूरत है वो फिसल कर गिरा और उसका विंग मिरर तूट गया क्या तुम ठीक कर सकते हो ग्रेट बेबी फ्रैंक बहुत खुश होगा चिंता मत करो बेबी फ्रैंक टॉम आ गया है तुम्हें गराज ले जाके ठीक करने के लिए मदद के लिए शुक्रिया बेबी केटी फिर मिलते हैं ठीक है टॉम्हें क्या तुम्हें लगता है बेबी फ्रैंक को नए विंग मिरर की जरूरत है? बहुत अच्छे अपना जादू दिखाओ टॉम्हें क्या बेबी फ्रैंक जाने के लिए तैयार है टॉम्हें ओ मैं सोच रहा हूँ टॉम्हें वहाँ पीछे क्या कर रहा है अरे वाह क्या वो बंपर स्टीकर है बेबी फ्रैंक के लिए बहुत अच्छा है अब तुम्हें डेजी रख सकते हो और तुम्हें छीक भी नहीं आएगी ठीक है बेबी फ्रैंक मुझे लगता है अब तुम घर जाने के लिए तैयार हो हाई बेबी केटी तुम यहां क्या कर रही हो ओ एक डेजी बेबी फ्रैंक के लिए मुझे नहीं लगता यह अच्छा एडिया है बेबी केटी ओ यह बात है बेबी फ्रैंक यह नकली है तो तुम्हें इससे छीक नहीं आएगी वैसे बेबी फ्रैंक मुझे लगता है अब तुम्हारे पास दो डेजी हो गए शुक्रिया बेबी केटी आज तुम्हारा लगी डे है बेबी फ्रैंक समहलके बेबी केटी हम नहीं चाहते कि एक और विंग मिरर टूटे तुम्हारी मदद के लिए शुक्रिया टॉम अपने नए विंग मेरर के मज़े लो बेबी फ्रैंक टॉम दे टू ट्रॉक है फ्रैंसिस लगता है तुम बहुत बिजी हो आज है फ्रैंसिस क्या तुम ठीक हो अरे रे वो तो खतरनाख हो सकता था चिंता मत करो फ्रैंसिस हम तुमें ठीक कर देंगे यही रोको मैं अभी बुला लाया टॉम को हे टॉम क्या तुम वापस घराज जा रहे हो तॉम तुमें शायद वापस लोटना पड़ सकता है फ्रैंसिस को तुम्हारी मदद की जरुरत है शुक्रिया टॉम तुम बहुत अच्छे हो चलो चलकर उसकी मदद करें पर वो है कहां वो रहा उतर देखो वो हमारा इंतजार कर रहा है संभाल कर टॉम है फ्रैंसिस टॉम तुम्हारी मदद के लिए आया है यह हम पौँच ले चलो शुरू हो जाओ टॉम्हारी तो सबसे पहले क्या किया जाए इसका फोर्क मुड़ गया है और वो खतरनाक है सही कहां चलो उसे बदल ले क्या ये ठीक है? अच्छा बढ़िया है वक्ते पुराने फोर्क को फेक कर नया वाला लगाने का और ये हो गया क्या तुम्हे अच्छा लग रहा है फ्रैंसिस? ओ ये देखो टॉम्हे उसके पेंट को भी ठीक करना पड़ेगा वो रहा क्या ये चलेगा? वक्त है नय पेंट कोट का शाबाज टॉम्हे फ्रैंसिस अब एक दूम नया लग रहा है अरे रे एक काम बच गया है सहीगा हमें उसके हजार लाइट का भी कुछ करना पड़ेगा क्या ये सही होगा? नहीं तो ये वाला? ये भी नहीं तो ये है बढ़िया बढ़िया शाबाज टॉम्हे अब सब कुछ बिलकुल नहीं लग रहा है मज़े करो फ्रैंसिस बाई बाई टॉम्हे फिर मिलते हैं टो ट्रक टॉम्हे हाई हेक्टर क्या कर रहे हो आज? तुम पैनी को नए फ्लाइंग ट्रिक्स सिखा रहे हो बहुत खूब पर वो है कहाँ? वो तुम्हारे पीछे ही तोड रही थी न? मुझे वो दिख नहीं रही घबराओ मत हैक्टर वो ठीकी होगी वो देखो वो रही हाई पैनी क्या तुम दिखा सकती हो तुमने आज क्या सीखा है? बहुत खूब पैनी हेक्टर जरूर एक बहुत अच्छा टीचर है यह आवाज कैसी? ओ यह तो हेक्टर के इयरपीस की है कौन था हेक्टर? तुम्हें पुलिस स्टेशन जाना होगा? ठीक है भाई हेक्टर फिर मिलते हैं अब क्या पैनी? क्या हम नीचे जमीन पर उतर जाए? नहीं फिर हम क्या करने वाले है? क्या तुम हेक्टर के फ्लाइंग ट्रिक्स खुद ट्राई करने वाली हो? ठीक है पैनी, जरा समल कर अरे वा, ये तो काफी मुश्किल था ओ नहीं, ये ठीक नहीं लग रहा मुझे लगता है अब तुम्हें नीचे आ जाना चाहिए वहाँ उतरने की कोशिच करो समल कर, समल कर चिंता मत करो पैनी, हम टो ट्रक टॉम को बुलाएंगे वो इसे ठीक कर देगा टॉम, सुनो टॉम, पैनी प्लेन को तुम्हारी मदद की जरूरत है मैं तुम्हें उसके पास ले चलता हूँ चलते रहो, चलते रहो हम बस पहुँचने ही वाले हैं देखो वो रही खुश हो जाओ पैनी टॉम तुम्हें गराज ले जाकर एकदम ठीक कर देगा समल के, कोई जल्दी नहीं अच्छा काम किया टॉम्हें चलो घराज वापस चलते हैं क्या हुआ टॉम्हें क्या हुआ टॉम्हें तुम रुप क्यों गए मैं देख बोड़ लेकर थो क्या तुम परेशान हो कि पैनी के पंख सड़क के लिए बहुत लंबे है इसके लिए हमें क्या करना चाहिए टॉम्हें वो देखो पुलिस कार मैट सुनो मैट हम मुसीबत में हैं क्या तुम मदद कर सकते हो येए थैंक्यू मैट मैट सारी गाड़ियों को रास्ते से हटने के लिए कह रहा है ताकि पैनी जा सके अच्छा काम किया मैट थैंक्यू अब टॉम पैनी को गराज तक टो कर सकता है हम बस पहुँच नहीं वाले हैं पैनी जादा दूर नहीं जाना आप क्या हुआ टॉम लगता है पैनी का पंक टूट गया है क्या तुम ठीक कर सकते हो अच्छा इडिया है टॉम चलो इसे वेल्ड कर देते हैं और ये गरम भी होगा तो अपना चश्मा पैनना भूलना मात बहुत अच्छे टॉम कैसा लग रहा है पैनी ये बिल्कुल नए जैसा हो गया क्या तुम पैनी के लिए कुछ और कर सकते हो टॉम अरे नहीं पैनी की खिडकी टूट गई है जब वो बिल्डिंग से टकराई थी क्या तुमारे पास एक्स्ट्रा खिडकी है टॉम लगता है तुमारे पास काफी सारे हैं वो वाला नहीं वो तो गाड़ी की खिडकी है वो तो बहुत बड़ा है जरूर केसी ट्रक का होगा ये वाला ठीक लग रहा है मुझे लगता है पैनी बहुत उत्साहित है इसके लिए ये एकदम फिट है बहुत अच्छा काम किया टॉम देखो नई विंडो के साथ पैनी कितनी खुश है वो क्या है टॉम पैनी के एक वील में हवा नहीं है सही कहा टॉम हमें एर पंप की जरूरत है कहा है एर पंप टॉम ओ वो रहा ठीक है तॉम हरे सुच को दबाओ देखना पैनी का तायर पूरा हवा से भर जाए क्या इतना ठीक है टॉम अच्छा इडिया है चलो अब लाल बटन दबादो क्या सब हो गया टॉम क्या पैनी को कुछ और भी ठीक कराने की जरूरत है यह तो अच्छा इडिया है टॉम बस थोड़ा सा पैन्ट और फिर यह बिलकुल नए जैसी हो जाएगी यह तो बिलकुल सही रंग है तुम खुश हो ना पैनी अच्छी दिख रही हो बाई पैनी बाई तॉम थैंक यू प्राशब म φुड्ञ nécessारी में कानी प्राशब अच्छ ब्राशब्स अपे जसरो को जब मैं आएगे बाई टॉम य हнаसे अच्छाशब नूजब्स प्राशब में मैं एम प्राशब आएव जही रहावे रहीन झाल झाल झाल